मसूरों से खूण áना मसूरों से जुड़े रोगों का संकेथ हो सकता है लेकिन इसके कई और भी कारण हो सकते हैं एकसपर्ट्स के अनुसार विटामिन के की कमी, प्लेटलिट की कमी और महिलाओं में हार्मोनल चेंज की बज़े से भी मसूरों से खूण आ सकता है तो आज हम आपको बताएंगे कि मसूडों से खून निकलने की समस्या को आप कैसे कम कर सकते हैं अगर आपके मसूडों से खून आता है तो सबसे पहले अपना टूथ ब्रश बदले अगर आपका टूथब्रश हार्ड है तो उसकी जगा पर आप नरम बालो वाले टूथब्रश का इस्तमाल करें इससे आपके मसूडों से खून निकलने की समस्या कम हो सकती है एक बैलेंस डायेट वो है जिसमें हर तरह की फूद्स मौजूद होते हैं आप एक डायेटीशन से कंसर्ड करें और एक ऐसी डायेट लें जिसमें विटामिन, कैल्शियम और कई और नियूट्रिंट्स हो ऐसा करने से डेंटल प्रॉब्लम दूर हो सकती है डेंटल हेल्थ, ओवरॉल हेल्थ से जुड़ी हुई है आपको बता दे कि मेंटल स्ट्रेस के कारण कोर्टिसोल का स्तर बढ़ जाता है जिससे की शरीर के अन्य हिस्सों में सूजन आ जाती है मसूडों में भी इसी वज़े से सूजन आती है इसलिए अपना खयाल रखना बहुत ज़रूरी है अगर आप स्मोकिंग करते हैं या तंबाको उत्पादों का इस्तमाल करते हैं तो उन्हें तुरन छोड़ देना चाहिए बदा दे कि इससे भी मसूडों को नुकसान पहुंचता है साथ ही आप अच्छे से पानी भी पिएं जिससे कि आपके दान बैक्टीरिया से सेफ रहें लेकिन आप इस बात कर ध्यान जरूर रखें कि ऐसी प्रॉब्लम्स होने पर एक डेन्टिस से जरूर कंसल्ट करें और इसके कारण का पता लगाए